हेलो दोस्तों, पढ़ाई अच्छी चल रही है। उम्मीद करता हूँ कि आपको जो भी मेरे अभी तक लेक्चर्स हुए हैं वो पसंद आए होंगे। आज हम लोग राष्ट्रपति से संबंधित पढ़ेंगे आगे, राष्ट्रपति के कार्य एवं उनकी शक्तियाँ। अभी तक हमने अनुच्छेद 52 से लेकर 62 तक का जो विश्लेषण है उसको पढ़ा है और इसमें राष्ट्रपति की नियुक्ति, निर्वाचन, उनको हटाना, इनसे संबंधित बातें, उनकी जो योग्यताएं हैं या शपथ है उससे संबंधित प्रावधान थे। अब राष्ट्रपति की कार्य और शक्तियाँ क्या हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसे क्वेश्चन आता ही आता है। क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं इन पर डालते हैं एक नज़र। सबसे पहला तो इसमें क्वेश्चन ये होता है, इसमें ऐसा नहीं पूछा जाएगा उसकी कौन सी कार्यपालिका शक्तियाँ हैं, कौन सी विधायी शक्तियाँ हैं, ये कभी क्वेश्चन इस तरीके के अब नहीं पूछे जाते। आपसे जनरली पूछा जाएगा कि इनके अनुच्छेदों को लेकर के किस अनुच्छेद के तहत उसको ये शक्तियाँ मिली हुई हैं। तो इसमें ऐसी बहुत सारी शक्तियाँ हैं जो अलग अलग अनुच्छेदों के जरिए, जो आर्टिकल्स हैं उनके जरिए राष्ट्रपति को दी गई हैं। तो आप देखिए कि अगर यहाँ पर इनका भी क्रम पढ़ेंगे तो बहुत सारे अधिकार मिलते हैं राष्ट्रपति को, उनके बहुत सारी पावर हैं। तो इनकी जो वास्तविक स्थिति है उस पर पहले डालते हैं एक नज़र। क्या है स्थिति? तो राष्ट्रपति हमारे देश का एक औपचारिक प्रधान होता है, संवैधानिक पद है, सर्वोच्च पद है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब आप राष्ट्रपति पढ़ रहे थे, अनुच्छेद 52 का 1 में ये लिखा हुआ था, माफ़ कीजिएगा 53 का 1 में लिखा हुआ था कि राष्ट्रपति कार्यपालिका की शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित होंगी, जिनका उपयोग वह अपने अधीनस्थ जो मंत्रिपरिषद है या अपने अधिकारियों के जरिए प्रयोग करेगा। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि जो भी राष्ट्रपति की शक्तियां हैं उसका प्रयोग वास्तविक रूप में मंत्रिपरिषद करती है, और मंत्रिपरिषद का हेड कौन होता है? तो प्रधानमंत्री। इसीलिए यदि कहा जाए कि भारतीय लोकतंत्र में वास्तविक प्रमुख कौन है तो प्रधानमंत्री हैं। लेकिन यदि कहा जाए कि औपचारिक प्रमुख कौन है तो राष्ट्रपति हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सर्वोच्च पद कौन सा है तो वो राष्ट्रपति हैं। क्यों? क्योंकि भारत के अंदर हो या वैदेशिक मामलों में जो भी भारत से संबंधित करार किए जाते हैं या जो भी प्रस्ताव साइन किए जाते हैं या संधियां की जाती हैं, उन सब पर राष्ट्रपति के नाम से ही हस्ताक्षर होते हैं। तो ये रही इसकी वास्तविक स्थिति के बारे में। अब देखते हैं इनके राष्ट्रपति के कार्य और शक्तियाँ किस प्रकार से परिभाषित की जा सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारी शक्तियों को लिखा हुआ है। वास्तव में आपको अगर ये लाइन टू लाइन ना याद हो तो इनको आप समझें और किस आर्टिकल के तहत दिया गया है ये याद होना बहुत ज़रूरी है। तो हमने उन आर्टिकल्स को नहीं रखा है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा, हम एक एक करके लिखेंगे और आप गेस करेंगे तो आपको वो जल्दी याद होगा।
तो आइए देखते हैं सबसे पहले इनकी कार्यपालिका शक्तियाँ, एग्जीक्यूटिव पावर्स। तो एग्जीक्यूशन में आप सबसे पहले देखें तो अनुच्छेद 52 के तहत कहा जाता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, और 53 में ही हमने कहा था कि अगर पद होगा तो किसी काम के लिए। तो 53 में दो बातें बताई गई हैं। एक बात बताता है कि राष्ट्रपति जो कार्यपालिका की शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति में निहित होंगी। तो कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होंगी, इसका तात्पर्य क्या हुआ कि जितनी कार्यपालिका की शक्तियां हैं वो किसकी शक्तियां हुई, तो राष्ट्रपति की। तो सबसे बड़ा जो अधिकार देता है वो तो यही देता है, अनुच्छेद 53 का पहला भाग 53 में ही। और 53 में ही दूसरा भाग क्या कहता था कि संघ की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च समादेश राष्ट्रपति में निहित होगा। तो आप देखेंगे अभी आगे चल करके जब हम सैन्य शक्तियां पढ़ेंगे तो तीनों सेनाओं का सर्वोच्च जो प्रधान सेनापति होगा वो कौन होगा, राष्ट्रपति होगा। तो यहाँ पर 53(1) है, यहाँ पर क्या होगा, 53(2) होगा। तो ये आपको कोरिलेट भी आप ऐसे कर सकते हो याद करने के लिए कि 53 अनुच्छेद 53 के तहत ही उसको दो प्रमुख शक्तियां मिली हैं कि उसकी एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं कि उसकी मिलिट्री पावर्स हैं। तो इसके बाद देखते हैं, क्योंकि कार्यपालिका में कहा गया है, उस अनुच्छेद 53(1) में कहा गया है कि वह अपनी शक्तियों का प्रयोग अपने अधीनस्थों के जरिए करेगा। तो अधीनस्थ कौन होंगे, तो उसको सहायता देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। तो अनुच्छेद 74 आर्टिकल 74 मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना है। आर्टिकल 74 के तहत मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है। मंत्रिपरिषद का गठन कैसे होता है दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है। अगर हम एक एक टॉपिक पे डिस्कस करेंगे तो पॉलिटी का आधा पार्ट खत्म हो जाएगा। हम क्या करेंगे कि पावर्स को अभी केवल शॉर्ट में डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी इन सब पर टॉपिक बनने हैं, सब पर एक एक टॉपिक लगभग आएंगे। अभी आप देखेंगे कि राज्यपाल पर भी आएगा, महान्यायवादी पर, कैग पर, यूपीएससी पर, तो सब पर एक मैं टॉपिक लेके आऊँगा, इसलिए बहुत डेप्थ में नहीं जाऊँगा। तो आप इसमें बहुत ज़्यादा डेप्थ में ना जाइए। हमें अभी ध्यान रखना है कौन कौन सी कार्यपालिका शक्तियाँ हैं और कौन सी हैं, तो हम लोग उनको डिस्कस करेंगे। मंत्रिपरिषद का गठन कैसे किया जाता है, तो राष्ट्रपति जो बहुमत दल का नेता है उसे प्रधानमंत्री चुनता है, प्रधानमंत्री की परामर्श पर वह अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। तो ये किसके तहत होता है, आर्टिकल 74। अब जब एक मंत्रिपरिषद बन गया तो जब सारा काम मंत्रिपरिषद करेगी तो वो इन्फॉर्मेशन राष्ट्रपति को देगा कि नहीं देगा, हो सकता है ना दे। तो इसलिए संविधान में ये प्रावधान रखा गया है कि ऐसा नहीं होगा। आर्टिकल 78 में इसके बारे में प्रावधान किया गया है कि आर्टिकल 78 के तहत संघ के मामले में राष्ट्रपति को सूचना प्राप्त करने का अधिकार होगा। वास्तव में ये प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा कि संघ सरकार के मामले में लिए गए प्रत्येक निर्णय से वो राष्ट्रपति को अवगत कराएगा, क्योंकि ये उसका अपना एक अधिकार है। तो ऐसी स्थिति में उसके मंत्रिमंडल के ऊपर उसका भरोसा भी रहता है और सरकार की कार्यप्रणाली भी सुचारू रूप से चलती है। अब इसके बाद वो करता क्या है, मंत्रिपरिषद के गठन के साथ वो कुछ अन्य पदों की भी नियुक्ति करता है। तो अभी इनकी हम डेप्थ में न जाकर अभी हम लोग सिर्फ इसको देखेंगे कि वो किन किन पदों की नियुक्ति करता है। तो सबसे पहले देखिए किसकी नियुक्ति करता है, तो राज्यपाल।
प्रत्येक राज्य में जो राज्यपाल होता है उसकी वो नियुक्ति करता है। न्यायपालिका में जो तीन स्तर है, जिला से लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, तो ऊपर के दोनों स्तर लीजिए, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, दोनों की नियुक्ति, जजों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज की नियुक्ति करता है अनुच्छेद 217 के तहत। अभी इन पे अनुच्छेद इन पे नहीं जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इन पर एक एक टॉपिक है तो बहुत कंफ्यूजन होगा आपको। मैं केवल पावर्स के यहाँ पे आपको अनुच्छेद याद करवाऊंगा। इसके बाद महान्यायवादी, तो जो प्रथम विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी, उसकी नियुक्ति करते हैं। इसके बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, comptroller and auditor general, CAG. तो कैग बहुत ही चर्चित पद रहा है, आप देखते रहे होंगे 2G scam के समय या इस तरीके के समय। तो कैग का जो कैग है उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति। यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्य, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जिसकी तैयारी आप सभी कर रहे हैं, तो उनके अध्यक्ष और उनके सदस्य जो हैं उनकी भी नियुक्ति कौन करते हैं? तो राष्ट्रपति महोदय करते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और जो अन्य निर्वाचन आयुक्त है उनकी भी नियुक्ति करते हैं। अल्पसंख्यक आयोग, अब आयोग में देखिए कौन कौन से हैं। तो आयोग में जो चारों बने हुए हैं, चाहे वो अल्पसंख्यक हो, माइनॉरिटी हो, चाहे SC ST आयोग हो, चाहे OBC आयोग हो, तो ये तीनों आयोग के अध्यक्ष सदस्य की नियुक्ति करते हैं। इसके साथ ही चाहे वो महिला आयोग हो तो उनके भी अध्यक्ष सदस्य की नियुक्ति। मानवाधिकार आयोग, तो देखिए आयोग कितने हो गए आपके, राजभाषा आयोग, वित्त आयोग, तो 1 2 3 4 5 4 3 7, तो 7 आयोगों की नियुक्ति, जो उनके अध्यक्ष हैं और उनके सदस्य हैं उनकी वो नियुक्ति करता है। कौन कौन से? SC ST, मानवाधिकार, महिला, OBC, राजभाषा, वित्त आयोग। इसमें देखिए यूटीज लिखा है। यूटीज क्या है? यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश। जगह कम होने की वजह से हमने शॉर्ट में लिखा है। तो केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक, आप जानते हैं कि भारत में 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं। 7 केंद्र शासित प्रदेश में जो उनका गवर्न करता है उनको, वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त एक प्रशासक होता है। जैसे आप पढ़ते होंगे लेफ्टिनेंट के नाम से उस पर लगा रहता है, तो आप देखिए उनका प्रशासक होता है। तो वो प्रशासक हों या फिर 2 राज्यों में विधानसभाएं हैं, कहाँ कहाँ, दिल्ली में और पुदुचेरी में, तो वहाँ पर मुख्यमंत्री भी हैं। तो एक बड़ा क्वेश्चन आता है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है या पुदुचेरी के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करता है। क्यों? क्योंकि वो केंद्र शासित प्रदेश है, उनका निर्वाचन तो होता है, लेकिन जैसे प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति, भले ही निर्वाचन के बाद बहुमत दल का नेता होता है, वैसे ही वो भी जब बहुमत दल का नेता होता है तो उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इसको याद रखना कि केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री यानी कि दो जो दिल्ली और पुदुचेरी के मुख्यमंत्री हैं उनको कौन नियुक्त करेंगे, तो राष्ट्रपति। तो ये आपके कुछ पद हैं जो कभी कभी क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, बहुत कंफ्यूज करते हैं। एक दो बार इनको आप देखिएगा। देखिए कुछ आयोग हैं जो कैटेगरी वाइज हैं तो उनको आप डिवाइड कर लीजिए, तीन आयोग कौन कौन से, माइनॉरिटी हो गए, SC ST हो गए, OBC हो गया। उसके बाद महिला को अलग कर लीजिए, मानवाधिकार आयोग को कर लीजिए, भाषा आयोग को कर लीजिए और फाइनेंस में वित्त आयोग को कर लीजिए। तो आयोगों को आप एक तरीके से याद कर पाओगे। और उसके बाद आप गवर्नर को देखिए तो बिना गवर्नर के काम कैसे होगा, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का जज है तो उनकी भी नियुक्ति, महान्यायवादी, कैग, UPSC बहुत महत्वपूर्ण संवैधानिक संस्थाएं हैं तो इनके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति महोदय करते हैं। तो राष्ट्रपति महोदय की एक नियुक्ति से संबंधित ये अधिकार हैं जिनकी नियुक्ति करते हैं। इसके बाद देखते हैं क्या है इनकी विधायी शक्तियाँ। विधायी शक्तियाँ का मतलब होता है किस प्रकार से कानून बनाने की प्रक्रिया में उनके अधिकार काम में आते हैं। तो कानून बनाने की प्रक्रिया में आप देखें तो विधि निर्माण का सर्वप्रथम कार्य किसका है, संसद का। संसद का गठन कैसे होता है, तो संसद के तीन अंग होते हैं। पहला होता है राज्यसभा, उच्च सदन होता है, लोकसभा निम्न सदन होता है, और तीसरा कौन होता है, राष्ट्रपति। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल याद रखिएगा कि राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग है। संसद का निर्माण कितने से हुआ है, तीन से, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। इसीलिए आप देखते होंगे जब भी कोई बिल किसी भी सदन से पास होता है फिर दूसरे सदन में पास हो किया जाता है और उसके बाद साइन करने के लिए कहाँ जाता है, राष्ट्रपति के पास, तभी वह विधेयक अधिनियम में परिवर्तित होता है। तो ऐसी स्थिति में इनकी विधायी शक्तियाँ, सबसे पहले संसद का गठन जो कि किसमें बताया गया है, आर्टिकल 79। तो ये कहा जाता है कि संसद का गठन जो है वो लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति से मिलकर होगा, ये प्रावधान दिया गया है आर्टिकल 79 में। अब इसके बाद संसद बना है तो विधि निर्माण के लिए सत्र का होना जरूरी है। अभी आप देखते होंगे बजट सेशन चलता है, मानसून सेशन चलता है, फिर विंटर सेशन चलता है, तो इस तरीके से सत्र चला करते हैं। तो उन सेशन को बुलाने का राइट किसको होता है, कौन बुलाएगा, तो ऑप्शन में आएगा कि लोकसभा अध्यक्ष बुलाएगा, कौन बुलाएगा। तो ये सत्र को बुलाने का, सत्र की समाप्ति का या सत्र के विघटन का, साइन डाई करने का जो अधिकार है वो किसका है, राष्ट्रपति महोदय का है। तो ऐसे में सत्र, संसद के सत्र, सत्रावसान व विघटन का जो अनुच्छेद है वो कौन सा है, तो याद रखेंगे 85। इनको तीनों को याद करना बड़ा आसान होगा। संसद के सत्र, सत्रावसान, संसद में अभिभाषण तथा संदेश भेजने की शक्ति, राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण, ये आपके क्रम से हैं 85, 86, 87। तो आप इनको तीनों ईजिली याद कर सकते हैं। तो 85 के तहत सत्र का आह्वान, उनका समापन तथा उनका विघटन। इसके बाद अभिभाषण। आप अभी देखते होंगे कि देखिए इनका एक अधिकार होता है राष्ट्रपति महोदय का कि वो संसद के दोनों सदनों की या किसी एक सदन की किसी भी समय बैठक बुला सकते हैं, अपनी भाषण अभिभाषण कर सकते हैं, या अपने किसी माध्यम से अपना संदेश वहाँ पर भेज सकते हैं। तो ये उनका अपना राइट है, अधिकार है। तो ये तो अनुच्छेद 86 के तहत कहा गया है। इसके अलावा विशेष अभिभाषण क्या होता है? तो विशेष अभिभाषण होता है दो तरीके से। एक, जब आम चुनाव हुए हों, जैसे अभी आम चुनाव हुए तो नई सरकार का गठन हुआ, तो जो सत्र शुरू हुआ तो उसका जो पहला होगा अभिभाषण वो राष्ट्रपति का होगा। तो आपने देखा न्यूज़ में कि राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है, फिर उस पर धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया जाता है। तो विशेष अभिभाषण में एक तो आम सत्र, आम चुनाव के बाद, दूसरा प्रत्येक वर्ष जब प्रारंभ होता है तो उसका जो पहला सत्र होता है उसको भी अभिभाषण, उसमें भी अभिभाषण जो देता है राष्ट्रपति, वो क्या होता है? विशेष अभिभाषण। तो ये अधिकार उनको किसके तहत दिया गया है? अनुच्छेद 87। तो 85, 86, 87 आप देखिए तीनों संसद के सत्रों से संबंधित हैं, तो ये बिल्कुल आपको एक साथ हैं और याद रहने चाहिए। अब संयुक्त बैठक, the most important. संयुक्त बैठक क्या है? यदि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में से दोनों में आपसी सहमति ना हो, तात्पर्य क्या है? किसी विधेयक को पारित करने में दोनों सहमत ना हो, मतलब लोकसभा ने पारित कर दिया हो, राज्यसभा ना पारित कर रही हो, कई विधियां जो दोबारा वापस करके भेज सकती है। तो ऐसे होगा क्या कि जब दोनों असहमत हों किसी विधेयक को लेकर, तो ऐसी स्थिति में ज्वाइंट सेशन बुलाया जाता है। ज्वाइंट सेशन का मतलब कौन होता है? मतलब लोकसभा और राज्यसभा सदस्यों को एक सदन में बैठाया जाएगा, उस पर बहस होगी, उस पर वोटिंग होगी, और अब कोई डाउट नहीं है इसमें कि लोकसभा में जिसका बहुमत है वही जीते, क्योंकि उनकी संख्या ज़्यादा होती है और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कम होती है, तो वो जीते हैं। लेकिन अब वहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं, तो अभी हम पढ़ेंगे इसको लोकसभा पढ़ते समय कि संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, तो लोकसभा अध्यक्ष करता है। तो यहाँ हमें जानना है कि वो बैठक बुलाता कौन है, तो राष्ट्रपति, ये याद रखिएगा। और ये किसके तहत होता है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि संयुक्त बैठक जो है वो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत व्यवस्था की गई है, तो वो है अनुच्छेद 108, 108, ये याद रहे। इसके बाद जब इसमें ये चर्चा परिचर्चा के बाद ये पास हो जाएगा तो विधेयकों पर अनुमति देगा कौन? राष्ट्रपति। देगा, नहीं देगा, रख लेगा, पॉकेट वीटो, अब ये कई टर्म आएंगे आगे चल के, तो वो अनुमति दे सकता है, अनुमति ना देना चाहे तो एक बार वो वापस भी कर सकता है। तो इन पर अभी स्थितियों पे आगे चर्चा करेंगे जब वो बिल पास करने की प्रक्रिया आएगी। तो ये किस अनुच्छेद के तहत है? 111, 111। तो 111 के तहत, अनुच्छेद 111 के तहत किया गया है विधेयकों पर अनुमति। तो ये कुछ आपके अनुच्छेद हैं। अब इसके बाद देखिए दो जगह वो मनोनयन का भी कार्य करते हैं, क्योंकि ये विधायी शक्तियां हैं और कानून बनाने से संबंधित प्रक्रिया है, तो उसमें दो कुछ सदस्य हैं जिनका वो मनोनयन करते हैं। जैसे आप देखें कि राज्यसभा में मनोनयन होता है तो राज्यसभा में 12 सांसद ऐसे होते हैं जो साहित्य, कला, समाज या विज्ञान के विशेष जानकार होते हैं, तो उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व राज्यसभा में बना रहे, इसके लिए राष्ट्रपति महोदय 12 सदस्यों को मनोनीत करते हैं। तो ये किस अनुच्छेद के तहत करते हैं वो? तो ये शक्ति उनको मिली है आर्टिकल 80 के तहत। तो अनुच्छेद 80 के तहत उनको ये प्रावधान अधिकार दिया गया है। इसी के तरह लोकसभा में यदि चुनाव हो और राष्ट्रपति को ये प्रतीत हो कि आंग्ल भारतीय समुदाय का उसमें प्रतिनिधित्व कम है, तो ऐसी स्थिति में दो एंग्लो इंडियन, आंग्ल भारतीय, दो एंग्लो इंडियन को मनोनीत करता है। तो ये किस आर्टिकल के तहत है? तो ये आर्टिकल है 331, 331। तो ये अभी आपको धीरे धीरे याद होंगे, बहुत टेंशन मत लीजिए कि अरे सर को याद है हमें नहीं याद हो रहा है। नहीं, हमें भी बहुत बार भूला है, और ये पढ़ते पढ़ते जब आप बार बार क्वेश्चन सॉल्व करोगे और बार बार पढ़ोगे तो ये सब आपको रट जैसे जाएंगे कि कौन कौन से आर्टिकल कहाँ पे हैं। फिर आप भी जब ये पढ़ने लगोगे तो बहुत ईजिली याद हो जाएगा। अब देखते हैं अध्यादेश जारी करने की शक्ति। देखिए बहुत सारी प्रक्रियाएं हुई इसमें, सत्र बैठा, उस पर चर्चा हुई, राष्ट्रपति ने अनुमति दी, सब कुछ हुआ, लेकिन सत्र ही ना हो, ऐसी भी स्थिति होती है कि सत्र ना चल रहा हो उस समय वर्तमान में, तो तब क्या होगा और आवश्यकता पड़ जाए किसी विषय पर कानून बनाने की, तो ऐसे में पूरा सत्र बुलाने से बेहतर है कि राष्ट्रपति को एक अधिकार दिया गया है कि वह लोकसभा राज्यसभा सबका काम मिलकर के अकेले कर ले। 1 2 3, पहला राज्यसभा, दूसरा लोकसभा, 3 राष्ट्रपति, 1 2 3। इसका जो आर्टिकल होगा याद रखिए 1 2 3, तीनों का काम मिलके 123, तीनों का काम अकेले कर सके। मतलब क्या है ये कि राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करके कोई नियम कानून बना सकता है और इस अध्यादेश का वही प्रभाव होगा जो कि संसद द्वारा पारित किए गए विधान का होता है। लेकिन इसमें कुछ शर्तें हैं, तो अभी अध्यादेश में हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा जान लेते हैं कि अध्यादेश प्रभावी जब होता है तो जब भी अध्यादेश लागू किया जाता है उसके बाद सत्र जब शुरू होता है संसद का, क्योंकि सत्र तो होगा ही, क्योंकि दो सत्रों के बीच में 6 माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए, तो सत्र शुरू होगा। सत्र शुरू होने के 6 सप्ताह, 1.5 महीना, याद रहे यहाँ से कंफ्यूजन बहुत होता है, तो 1.5 महीना यानी कि 6 सप्ताह के अंदर अंदर इसका संसद द्वारा जो अध्यादेश जारी हुआ है तो संसद द्वारा इसकी सहमति आवश्यक है, अन्यथा क्या होगा, ये अध्यादेश समाप्त हो जाएगा। लेकिन जब तक सत्र नहीं चलता है तब तक ये पूरे कानून की तरह प्रभावी होगा। तो इन पर अभी डिटेल भी हम लोग पढ़ेंगे। अभी तक हमने जाना कार्यपालिका शक्तियाँ, कार्य एग्जीक्यूटिव पावर्स क्या हैं, कि लेजिस्लेटिव पावर्स क्या हैं, ये हमने देखा। अब इसके बाद आइए देखते हैं कुछ ऐसे भी विधेयक होते हैं जिनको सदन में प्रस्तुत करने के पहले राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेनी पड़ती है। अब यहाँ पर आपको अनुच्छेद याद करना कम इंपॉर्टेंट है, इसमें ये पार्ट याद करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको अलग से याद, इसलिए हमने इसके अनुच्छेद ऑलरेडी लिख रखे हैं। तो इसमें आपको ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से विधेयक ऐसे हैं जो राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से पेश किए जाते हैं, मतलब पहले वो परमिशन देगा तब वो विधेयक पेश होगा, तब उस पर चर्चा होगी और वो पास होगा। इसमें आता है अनुच्छेद 110 के तहत धन विधेयक।
धन विधेयक तो वित्त से संबंधित एक ऐसा विधेयक होता है जिस पर लोकसभा अध्यक्ष निर्धारित कर दे कि यह धन विधेयक है तो उसे धन विधेयक माना जाता है। अब इस पर और भी चर्चा करेंगे जब विधेयकों की बात करेंगे। नए राज्य का निर्माण या उसकी किसी सीमाओं में परिवर्तन हुआ हो, अधिग्रहित हुआ हो, तो ऐसा भी कोई भी प्रस्ताव जो राज्य की सीमाओं में परिवर्तन ले आता हो अनुच्छेद 3 के तहत, तो वो भी किसके पूर्वानुमति से? राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से पेश होगा। संचित निधि से व्यय, आप सभी जानते हैं कि एक कंसोलिडेटेड फंड होता है भारत में, भारत की संचित निधि, तो जब उससे संबंधित कोई व्यय होता है, उसमें कोई जोड़ा या घटाया जाता है, अधिक उस पर व्यय रखा जाता है, तो वो भी किसकी पूर्वानुमति से होगा? तो राष्ट्रपति के। तो ये 117 के तहत। इसको आप बहुत ज़्यादा यहाँ डिटेल में रखें, ये ज़्यादा याद रखें। भूमि अधिग्रहण, तो आप देखिए भूमि अधिग्रहण से संबंधित अगर कोई मुद्दा है तो वो भी विधेयक किसकी सहमति से? राष्ट्रपति की। व्यापार की स्वतंत्रता को सीमित करने वाला विधेयक और कराधान संबंधी वो विधेयक जो राज्य के हित, राज्य का राजस्व को हित को प्रभावित करने वाला हो, ऐसा कोई अगर विधेयक है तो वो राष्ट्रपति के पहले सहमति ली जाएगी, मतलब पहले वो साइन करेगा कि हाँ इस विधेयक को पेश किया जाए, तब फिर वो पेश होगा, उस पर चर्चा होगी, वोटिंग होगी, पास होगा, तब राष्ट्रपति के पास जाएगा, वो साइन करेगा, तब वो अधिनियम बनेगा। तो ये कुछ रही खास बातें जो रही विधायी शक्तियों से संबंधित। तो राष्ट्रपति एक तरीके से देखा जाए तो बहुत सारी पावर्स हैं और हमें लगता है कि सब कह देते हैं राष्ट्रपति एक रबर स्टाम्प है। तो देखते हैं अभी कौन कौन सी बातें हैं और क्यों कह देते हैं लोग रबर स्टाम्प, आगे देखते हैं। क्या है उसकी जुडिशियल पावर्स, न्यायिक शक्तियाँ। तो न्यायिक शक्तियाँ में सबसे इंपॉर्टेंट है क्षमादान की शक्ति। दोस्तों भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है कि यदि वह चाहे तो किसी भी अपराधी, जो कि 3 शर्तों में, वो कौन कौन से हो सकता है, संघ सूची के विषय के अंतर्गत आने वाले दंड विधान के अंतर्गत यदि वह दंड पाया है, दूसरा सेना न्यायालय द्वारा यदि दंड दिया गया है, तीसरा यदि उसे मृत्युदंड मिला हुआ है। तो ऐसी स्थिति में यदि राष्ट्रपति को ये आभास होता है कि यहाँ पर आवश्यक है कि उसको क्षमा दी जाए, तो ऐसी स्थिति में उसको क्षमा करने की या उसके दंड को कम करने की शक्ति प्रदान की गई है। ये उनको अनुच्छेद 72 के तहत दी गई है। आपने देखा होगा कि बहुत बार ऐसा हुआ है कि जब किसी अपराधी को मृत्युदंड दिया जाता है तो वह कोशिश करता है कि राष्ट्रपति से एक अपील करता है कि वो हमें क्षमा कर दें। हालांकि आम परिस्थितियों में ऐसा नहीं होता है कि राष्ट्रपति उन्हें क्षमा करें। वास्तव में ये प्रक्रिया इसलिए अपनाई गई है कि भारत में कभी भी न्याय सर्वोच्च हो और जो संप्रभु हो उसके अंदर एक करुणा का भाव बना रहे। वास्तव में क्या है कि कभी भी मृत्युदंड किसी भी स्थिति में यदि गलत हो जाए, यदि उसके दंड विधान से अधिक हो जाए, तो एक ऐसी भी स्थिति होनी चाहिए कि जब उसे कोई क्षमादान दे सके। तो ऐसे में राष्ट्रपति को ये शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। तो ये भारत के गौरव को बढ़ाती ही हैं। हालांकि इनका दुरुपयोग देखने को नहीं के बराबर मिलता है, तो इनका दुरुपयोग नहीं होता है। तो राष्ट्रपति को क्षमा करने का, दंड को कम करने का अधिकार होता है अनुच्छेद 72 के तहत। <clears throat> इसके बाद देखते हैं सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति।
आपके सर्वोच्च न्यायालय के जितने भी न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति महोदय करते हैं। तो इसके लिए प्रावधान किसमें है? आर्टिकल 124, 124। आप देखिए 123 में क्या था? अध्यादेश जारी करने की शक्ति। 124 में क्या है? तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो ये इनकी नियुक्ति करते हैं। इसके अलावा राष्ट्रपति निर्णय लेते समय यदि उनको कभी आवश्यक हो जाए कि उनको विधिक सलाह का कोई सलाह चाहिए सुप्रीम कोर्ट से किसी मुद्दे पर, तो वो सुप्रीम कोर्ट से परामर्श मांग सकते हैं। उनको कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, आपने अगर मेरा वीडियो देखा हो राज्य के नीति निर्देशक तत्व का, तो उसमें ये बताया गया है कि आर्टिकल 50 के तहत कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किया गया है। That means दोनों अलग अलग होंगे। लेकिन ऐसी स्थिति में यह भी प्रावधान है कि राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि वो सुप्रीम कोर्ट से परामर्श मांग सकता है और परामर्श वो देगा, परामर्श मानने के लिए लेकिन बाध्य नहीं है। तो ये परामर्श किस अनुच्छेद के तहत उसको अधिकार है? 143, 143। तो 143 के तहत उनको परामर्श लेने का अधिकार है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार है। तो ये रहा अनुच्छेद 143। इसके अलावा कौन कौन सी पावर्स हैं? तो न्यायालय की पद्धति और प्रक्रिया से संबंधित जो कोर्ट में पद्धतियां हैं, सुनवाई की या जो भी, या उनकी प्रोसेस से संबंधित यदि कोई नियम बनाया जाता है तो वह राष्ट्रपति का उन पर अनुमोदन होना आवश्यक है। तो न्यायपालिका की कार्यप्रणाली से संबंधित अगर कोई नियम परिवर्तन किया जाता है तो राष्ट्रपति का उस पर साइन होना आवश्यक है। ये दिया गया है आर्टिकल 145 के तहत। ठीक है। अब इसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट का हो गया तो हाई कोर्ट के भी न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा। तो हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति कितने के तहत करेंगे? 217 अनुच्छेद। तो 217 अनुच्छेद के तहत, आर्टिकल 217 के तहत हाई कोर्ट के जजेस की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति महोदय करते हैं। तो हमने देखा कि एग्जीक्यूटिव पावर्स, लेजिस्लेटिव पावर्स या कुछ विधेयकों की पूर्वानुमति, न्यायिक शक्तियाँ, अब्रॉड लेवल पे बहुत सारी शक्तियाँ इनके पास हैं। आइए देखते हैं क्या है इनकी वित्तीय शक्तियाँ, भारत में इनकी फाइनेंशियल पावर्स क्या हैं। तो दो मेन फाइनेंशियल पावर्स, एक तो आप जानते हैं कि वार्षिक वित्तीय विवरण, ये क्या है? वार्षिक वित्तीय विवरण कोई और कुछ नहीं है, ये है बजट। वास्तव में आपसे ये कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में कि क्या भारत के संविधान में बजट शब्द का प्रयोग किया गया है? नहीं, भारत के संविधान में बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। बजट का नाम लिखा गया है वार्षिक वित्तीय विवरण, वर्ष के आय व्यय का विवरण या लेखा जोखा।
तो ऐसे में ये किस अनुच्छेद के तहत है? 112। अनुच्छेद 112 के तहत राष्ट्रपति को यह शक्ति है कि वह पूरे वर्ष के आय और व्यय, इनकम एंड एक्सपेंडिचर, दोनों का विवरण संसद के समक्ष रखवाएगा, प्रस्तुत कराएगा। तो बजट प्रस्तुत कराने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को। इसलिए इसका अधिकार कौन है? ये 112। इसके बाद एक वित्त आयोग होता है। वित्त आयोग का गठन जो है 280 के तहत वो करते हैं। इसका काम क्या होता है? तो वित्त आयोग वित्त से संबंधित मामलों में वो अनुशंसाएं अपनी देता है। इसमें प्रमुख बातें क्या होती हैं कि जैसे जो टैक्स का कलेक्शन होता है रेवेन्यू में, जो टैक्स का कलेक्शन होता है उसको राज्यों के बीच में उनका वितरण कैसे किया जाए। तो आप देखते होंगे कि कितना परसेंट दिया जाए राज्यों को या कितना किया जाए। तो वित्त आयोग का गठन इसलिए किया जाता है कि राज्यों के बीच में जो वित्त संबंधी शक्तियां हैं उनका कैसे विभाजन किया जाए टैक्स का, तो इसके लिए वित्त आयोग का गठन किया जाता है। और भी जो वित्त से संबंधित विधिक परामर्श हैं वो वित्त आयोग देता है। तो ऐसी स्थिति में 112 और 280 राष्ट्रपति को वित्तीय शक्तियां भी प्रदान करते हैं। आइए अब देखते हैं सैन्य शक्तियां। हम लोग यहाँ से मिला के पढ़ ही चुके थे कि 53(1) के तहत कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, 53(2) के तहत तीनों सेनाओं का प्रधान सेनापति राष्ट्रपति महोदय होंगे। तो चाहे वो आपका आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, तीनों का जो सर्वोच्च सेनापति होंगे वो कौन होंगे? राष्ट्रपति। तो आप कहेंगे ऐसे में तो राष्ट्रपति निरंकुश हो जाएगा, जिस दिन वो चाहेगा अपनी आर्मी को ऑर्डर करेगा और कुछ भी कर लेगा। नहीं, उसके साथ ये जोड़ा गया है कि राष्ट्रपति इन शक्तियों का प्रयोग, ये जो दिया गया है, इन शक्तियों का प्रयोग विधि सम्मत प्रक्रिया के द्वारा ही करेगा। विधि सम्मत प्रक्रिया का मतलब क्या हुआ कि जो उस समय लॉज बनाए गए होंगे संसद द्वारा, नियम कानून, उनके तहत ही उनका प्रयोग माना जाएगा। तो ऐसे में राष्ट्रपति निरंकुश नहीं हो सकते। अब आइए देखते हैं आपातकालीन शक्तियाँ। आपातकालीन शक्तियाँ कहाँ से ली गई थी? तो जर्मनी से। आपको याद है, अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप हमारे जो वीडियोज़ हैं उनको आप देख सकते हैं, जहाँ से भारतीय संविधान का स्रोत है। हमने आपको विश्व के मानचित्र के माध्यम से समझाया, आप उसमें देख सकते हैं। आपातकालीन शक्तियाँ में प्रमुख तीन प्रकार के आपातकाल भारत में लगाए जा सकते हैं। ऐसे में वो कौन कौन से हैं, तो पहले इनके देख लेते हैं। आर्टिकल 352, 356 एंड 360। याद करना बहुत ही आसान है। 52 में 4 ऐड करिए 56, 56 में 4 ऐड करिए 60, तो 4 4 का अंतर है, एकदम आसानी से याद हो जाएंगे आपको। 352, 356, 360। सबसे पहले आता है राष्ट्रीय आपात। राष्ट्रीय आपात क्या है? जब कभी युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह हो, ऐसी स्थिति में राष्ट्रीय आपात की घोषणा की जाती है। तो होता क्या है कि राष्ट्रीय आपात पहले इसमें एक होता था आंतरिक अशांति के आधार पर भी होता था, तब सशस्त्र विद्रोह की स्थिति नहीं थी। तो आप देखिए कि बड़ा चर्चा में रहता है कि हमारी जो प्रधानमंत्री जी थी इंदिरा गांधी जी, उन्होंने आपातकाल इमरजेंसी लगाई। तो वो एक्चुअली जो लगाया था वो 352 के तहत ही लगाया था। तो 352 के तहत जिन्होंने इमरजेंसी लगाई वो आंतरिक अशांति के आधार पर था, जिसका काफ़ी दुरुपयोग भी बहुत विवादित रहा। जो वो उसका क्या हुआ हम इस चर्चा पे नहीं जाना चाहते, लेकिन उसका दुरुपयोग माना गया। तो ऐसी स्थिति में 44वां संशोधन हुआ। 44वें संशोधन में इसमें तीन प्रमुख बातें रख दी गई कि युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, तीन की स्थिति में ही राष्ट्रीय आपात लगाया जा सकता है। इन पर बहुत सारी बातें हैं, कौन कौन से अधिकार उसमें रोके जाते हैं, किस पर निर्बंधन लगता है, डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग आपातकाल में। इसके बाद अनुच्छेद 356 राष्ट्रपति शासन, ये कहा जाता है, एग्जाम में तो नहीं आता, आज तक किस संवैधानिक प्रावधान का सर्वाधिक दुरुपयोग किया गया है, तो वो है 356। केंद्र सरकारें अपने अपने अनुसार 356 का प्रयोग हमेशा करती रही हैं, क्योंकि इसमें प्रावधान है कि यदि राज्यपाल द्वारा लिखित परामर्श या राष्ट्रपति को स्वयं ही आभास हो जाए कि किसी भी राज्य में जो प्रशासन है वो संवैधानिक स्थिति के जरिए नहीं चल रहा है, तो वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति शासन का प्रयोग आप अक्सर कर देखते होंगे। अभी आप देखिए तो कई जैसे जम्मू कश्मीर में भी चल रहा है, तो वो 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। अब आप देखिए वित्तीय आपात। तो वित्तीय आपात क्या है? वित्तीय आपात ऐसी स्थितियां जब आर्थिक स्थितियां भारत की बिगड़ जाएं, अभी तक इनको कभी लगाया नहीं जा सका है। राष्ट्रीय आपात तो 3 बार लग चुका है और राष्ट्रपति शासन तो अनगिनत बार लग चुका है। वित्तीय आपात तो अभी इसका कभी उपयोग नहीं हो सका है। तो इसमें कुछ प्रमुख पदों के वेतन वगैरह में कटौती भी की जाती है और बजट में भी फेरबदल किया जाता है। पर्टिकुलर राज्यों के भी बजट पर नियंत्रण पहुंचता है संसद का। तो ऐसी स्थिति में हमारे 3 आपातकालीन स्थितियां हैं, इनको हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि इनसे डेप्थ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी आप चिंता न करिए, हमें बस यहाँ जानना है कि आपातकालीन शक्तियाँ उनको किन किन अनुच्छेद के तहत दी गई हैं, तो 352, 356, 360। इसके अलावा कुछ इनके अदर पावर्स हैं, वो कौन कौन सी है। तो यहाँ अनुच्छेद इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे ये था, इसमें आपको जानना है कि क्या वास्तव में इनको कौन करता है। तो आप देखिए विभिन्न आयोग जितने, जैसे मानवाधिकार आयोग है, आप देखिए यहाँ पर तो राजभाषा आयोग है, मानवाधिकार आयोग है, वित्त आयोग है, निर्वाचन आयोग है या कैग है, इनकी जो रिपोर्ट है उनको संसद के समक्ष प्रस्तुत करवाना किसका अधिकार होगा? राष्ट्रपति का। इसके अलावा यूपीएससी के सदस्यों की संख्या, सेवा शर्तें, पदावधि के विषय में नियम, तो यूपीएससी आपके जो संघ लोक सेवा आयोग है उनसे संबंधित नियम कानून बनाने का जो अधिकार है वो किसको है? राष्ट्रपति को। इसके तहत ये इंपॉर्टेंट है, इसका अनुच्छेद आपको याद रखना है 103।
संसद सदस्यों की निरर्हताओं से संबंधित प्रश्नों का विनिश्चय। यदि किसी वजह से संसद का कोई सदस्य अयोग्य घोषित कर दिया जाए, ये कहा जाए कि इसे संसद की सदस्यता से निलंबित किया जाना चाहिए, चाहे वो दल बदल कानून हो या पागल घोषित हो गया हो, दिवालिया घोषित हो गया हो या लाभ के पद पर, ऐसी स्थिति में बहुत सारी जो प्रक्रियाएं बनाई गई हैं संसद द्वारा, उनके तहत वो अयोग्य हो जाए, तो सवाल ये उठता है कि उसको अयोग्य सिद्ध कौन करेगा? तो अयोग्य राष्ट्रपति करेगा, लेकिन किसके? निर्वाचन आयोग की सलाह पर। तो ये सवाल कई बार घूम फिरा के पूछा जाता है। अभी हम लोग इसको लोकसभा के चैप्टर में, राज्यसभा के चैप्टर में पढ़ेंगे बहुत डिटेल से। कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन। यदि संसद विधि द्वारा कोई राज्यपाल के लिए अलग से कार्यों का निर्वहन करती है तो राष्ट्रपति कुछ आकस्मिक कार्यों की स्थिति में राज्यपाल के लिए कुछ अलग से प्रावधान कर सकती है, या उनके कार्यों का प्रबंध जो है वो राष्ट्रपति महोदय देख सकते हैं। तो ये रहे इनके कुछ अधिकार जो इनकी हैं अलग से पावर्स। इसके अलावा इनकी अपने कुछ वैवेकीय शक्तियाँ भी होती हैं जो इनकी अपनी शक्तियाँ होती हैं, क्योंकि ये सारी शक्तियों का प्रयोग वो इसके तहत कहा जाता है कि वो अपनी शक्तियों का प्रयोग अपने अधीनस्थ कर्मचारियों यानी कि मंत्रिमंडल की शक्ति के तहत करेगा। और एक बात उसमें जोड़ दिया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य है। ठीक है, अभी इस पर चर्चा करते हैं। तो उनकी जो अपनी शक्तियाँ होती हैं, डिस्क्रिशनरी पावर्स, वो इम्पॉर्टेंट हैं कि जिस पर केवल इन्हीं का अपना व्यू होता है, इस पर वो किसी की परामर्श मानने के लिए बाध्य नहीं है। खंडित जनादेश की स्थिति में जब कभी किसी पार्टी को मेजॉरिटी ना मिले, बहुमत ना मिले, ऐसी स्थिति में वो किसी भी बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री या बनने के लिए इनवाइट कर सकते हैं। हालांकि उसको सदन में विश्वास प्रस्ताव जब लेके आएंगे तो उसको उन्हें विश्वास हासिल करना होगा। इसी तरीके से एक पॉकेट वीटो, आप देखिए अनुच्छेद 111 के तहत हमने बताया था कि विधेयकों पर अनुमति, तो किसी भी विधेयक लोकसभा राज्यसभा ने पारित किया हो और उसको वो अपने अंडर में ले, मतलब जब राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा साइन करने के लिए, तो चाहे तो वो सहमति दे, साइन करे या ना दे, कोई समय सीमा नहीं है कि इतने दिन में आपको वापस ही करना है। हाँ, इसमें धन विधेयक या कुछ ऐसे विधेयक हैं जिनको जो उनकी पूर्वोन्नति से पेश किए जाते हैं उनको छोड़ करके, तो जो सामान्य विधेयक हैं वो विधेयक में क्या करेगा, उन पर वो अनुमति दे या ना दे। यदि वो अनुमति नहीं देता है तो ये माना जाएगा कि वो पॉकेट वीटो उन्होंने यूज़ किया, मतलब वो उसका एक समय कार्यकाल समाप्त जब हो जाएगा, जब लोकसभा का विघटन हो जाएगा, तो क्या होगा, ऐसी स्थिति में वो विधेयक कोलैप्स हो जाएगा, बेकार हो जाएगा और वह निरर्थक हो जाएगा। तो पॉकेट वीटो का मतलब कि बिना कुछ किए भी उन्होंने केवल पारित नहीं किया, उस पर अपना साइन नहीं किया, इसीलिए वह कारगर नहीं रहा। तो ज्ञानी जैल सिंह ने इनका प्रयोग एक बार किया था ऐसे, तो वो डाकघर संशोधन अधिनियम के तहत था, तो अभी हम लोग इसको पढ़ेंगे आगे चल के। तो ये कुछ जो है इनकी वैविक की शक्तियाँ हैं। इसके अलावा राष्ट्रपति को, राज्यपाल को कुछ उन्मुक्तियाँ और विशेषाधिकार दिए गए हैं। तो ये 361 के तहत दिया गया है।
अनुच्छेद 361, तो पॉकेट वीटो में आप 111 कर सकते हो, कभी कभी पूछा जाता है। 361 के तहत न्यायालय में उत्तरदायी नहीं, तो राष्ट्रपति अपने द्वारा किए गए किसी भी कार्य के लिए न्यायालय में उत्तरदायी नहीं है। उसे ये बाध्य नहीं किया जा सकता कि उसे कटघरे में खड़ा करके उससे क्वेश्चन पूछा जाए कि आपने कार्य क्यों किया, उसे इससे छूट है। दूसरी बात, यदि उसका कोई व्यक्तिगत मामला है कि पद के अलावा उसका अपने व्यक्तिगत जीवन में उसके ऊपर कोई केस चलता है, कोई सिविल कार्यवाही चलाई जाती है, तो ऐसी स्थिति में उसे ना तो गिरफ्तार किया जा सकता है, ना तो अरेस्ट किया जा सकता है, सॉरी, ना तो कोई सज़ा दी जा सकती है। तो आप कहेंगे कि ऐसे तो राष्ट्रपति कोई बन जाएगा, कुछ भी कर लेगा, नहीं, ऐसा नहीं है। यदि वो कोई व्यक्तिगत रूप से उसके कोई जिम्मेदार होता है तो अपने पद पर रहने के 2 माह के बाद, यानी कि जब वो राष्ट्रपति के पद पर नहीं है उसके बाद 2 माह तक की अवधि तक उसे कोई भी उसके लिए कोई कार्यवाही संस्थित नहीं की जाएगी। 2 माह के बाद उस पर कोई सिविल कार्यवाही से संबंधित प्रावधान लागू किए जा सकते हैं। तो कुछ उनको विशेष उन्मुक्तियाँ प्रदान की गई हैं, उनको कुछ विशेषाधिकार दिए गए हैं सदन जो संसद द्वारा। तो ये हमने देखा कि राष्ट्रपति के पास तो अथाह पावर हैं, बहुत सारी हैं, और इतने सारे पावर्स का यूज़ करते हुए कभी कभी लोग कह देते हैं कि भारत के राष्ट्रपति तो रबर स्टाम्प है। तो एक लाइन इसमें ये जोड़ा गया है कि भारत का राष्ट्रपति पहली बात तो अपने का शक्तियों का प्रयोग अपने अधीनस्थों के जरिए करेगा, मतलब मंत्रिमंडल, कैबिनेट मिनिस्टर्स, प्राइम मिनिस्टर्स के जरिए करेगा। तो दूसरी बात ये थी कि जब वो मंत्रिमंडल सलाह देगा तो वो माने ना माने तब तो वो होता सर्वोच्च निरंकुश, लेकिन वो बाध्य कर दिया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह मानने के लिए बाध्य है। ऐसा क्यों? क्योंकि मंत्रिपरिषद में जो सदस्य हैं वो जनता द्वारा चुने गए हैं, और जनता लोकतंत्र है, जनता का शासन है, जनता के लिए है, जनता द्वारा है, इसीलिए उसको निरंकुश नहीं होने दिया जा सकता। इसीलिए राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के दिए गए परामर्श को मानने के लिए बाध्य है। ऐसी स्थिति में उनकी शक्तियों का प्रयोग माननीय प्रधानमंत्री महोदय जी करते हैं। तो हमने देखा कि राष्ट्रपति के पास बहुत सारी शक्तियां हैं जो उनके नाम से संचालित होती हैं, और ऐसी स्थिति में उनका साइन भी इसी पर होता है, लेकिन वो संघ के औपचारिक प्रधान हैं और इन शक्तियों का प्रयोग वास्तविक रूप में प्रधानमंत्री महोदय के द्वारा या प्रमुख रूप से मंत्रिपरिषद द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों आप इसको अच्छे से पढ़िए, इस पर कुछ अनसॉल्व जो हैं उनको सॉल्व करिए। मैं कोशिश करूंगा कि जो अगले वीडियोज़ आएँ उनके तहत भी मैं, जैसे मैंने इसको रखा है तो आपके कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। मन लगा के पढ़ाई करिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। All the best.